आज हम पढ़ेंगे कक्षा दसवीं गणित का अध्याय छः, उसका प्रश्नावली छः दशमलव पाँच का छठा सवाल पढ़ेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। अब शुरू करते हैं हम हमारा सवाल। सवाल है, एक समबाहु त्रिभुज एबीसी की भुजा 2a है, उसके प्रत्येक शीर्ष लंब की लंबाई ज्ञात कीजिए। तो यहाँ त्रिभुज दिया है एक, कैसा है त्रिभुज? समबाहु। समबाहु मतलब उसकी तीनों भुजाएं बराबर है। ये एक भुजा, ये दूसरी भुजा और ये तीसरी भुजा, तीनों भुजाएं त्रिभुज की बराबर है। समबाहु मतलब तीनों भुजाएं बराबर। तो एक समबाहु त्रिभुज एबीसी, इसको नाम क्या दे देते हैं समबाहु त्रिभुज को हम? ए, बी और सी की भुजा 2a है, मतलब भुजा की लंबाई कितनी है? 2a। तो अगर एक भुजा की लंबाई 2a है तो दूसरी की भी कितनी होगी? 2a, और तीसरी की भी कितनी होगी? 2a। अब हमें उसके प्रत्येक शीर्ष लंब की लंबाई ज्ञात करनी है। तो शीर्ष लंब किसको कहेंगे हम? कोई भी एक शीर्ष से सामने वाली भुजा पे यदि कोई लंब डाला जाए, लंब मतलब 90 डिग्री का कोण बनाते हुए यदि कोई रेखा खींची जाए तो वो क्या होगा? शीर्ष लंब होगा। तो यहाँ अगर हम देखें तो ये ए और नीचे नाम दे देते हैं हम डी, तो ये ए डी एक शीर्ष लंब है। तो इसमें इस तरफ भी 90 का कोण है, इस तरफ भी 90 का कोण है, क्योंकि लंब की बात हो रही है। लंब मतलब 90 डिग्री का कोण होता है। अब प्रत्येक शीर्ष लंब की लंबाई ज्ञात करनी है, मतलब ये जो AD है इस AD की लंबाई ज्ञात करनी है हमें। तो सबसे पहले हम अगर देखें तो पहले हमारे पास एक बड़ा त्रिभुज था ABC, लेकिन जब हमने इसमें शीर्ष लंब खींचा ये AD, तो ये जो त्रिभुज था ये दो त्रिभुजों में बढ़ गया। दो त्रिभुज कौन कौन से? एक तो त्रिभुज ए बी डी, त्रिभुज ए बी डी, व एक और त्रिभुज अगर हम देखें तो ए सी डी, त्रिभुज ए सी डी। इन दोनों को हम सबसे पहले सर्वांग सम बताएंगे। तो सर्वांग सम बताने के लिए इसकी तीन बातें हमें बराबर बतानी पड़ेगी। उसमें तीनों भुजाएं भी हो सकती है या तीनों कोण भी हो सकते हैं या कुछ भुजा और कुछ कोण रहेंगे। तो सबसे पहले अगर हम देखें तो इस त्रिभुज की ये ए बी वाली भुजा और सेम अगर इस त्रिभुज में देखें तो इस त्रिभुज में कौन सी वाली भुजा लेनी पड़ेगी? ए सी। तो ए बी और इस त्रिभुज की ए सी, ये दोनों भुजाएँ आपस में बराबर है। क्यों बराबर है? क्योंकि जब इस त्रिभुज के टुकड़े नहीं हुए थे उसके पहले ये वाली भुजा ए बी वाली और ए सी वाली भुजा, ये कौन से त्रिभुज की भुजा थी? ये थी समबाहु त्रिभुज की भुजा। समबाहु मतलब सारी भुजाएँ बराबर थी। अगर सारी बराबर थी मतलब ए बी तो ए सी के बराबर ही था पहले। तो पहले अगर बराबर था तो भले ही हमने इसके टुकड़े करे, तो टुकड़े करने से इन भुजाओं में कोई फर्क नहीं पड़ा ए बी और ए सी में। ये अगर पहले बराबर थी तो अभी भी क्या रहेगी, बराबर ही रहेगी। तो ये बराबर क्यों है? क्योंकि ये किसकी भुजा थी? समबाहु त्रिभुज की। तो हम यहाँ पीछे लिख सकते हैं समबाहु त्रिभुज की भुजाएँ। अब अगर हम देखें तो इस त्रिभुज में भी ए डी भुजा आ रही है और इस त्रिभुज में भी ए डी भुजा आ रही है। तो ये ए डी वाली भुजा दोनों में है, तो हम क्या लिख सकते हैं, ए डी बराबर ए डी, क्योंकि दोनों त्रिभुजों के लिए इस ए डी का मान अलग-अलग नहीं हो सकता। अगर इस त्रिभुज के लिए ए डी की लंबाई चार सेंटीमीटर है यदि, तो इस त्रिभुज के लिए भी कितनी होगी, चार सेंटीमीटर ही होगी वो तो। इसलिए ए डी बराबर है ए डी के। क्यों बराबर है? क्योंकि ये दोनों में कॉमन है। कॉमन को हम हिंदी में लिख सकते हैं उभयनिष्ठ, तो यहाँ हम लिख देंगे उभयनिष्ठ भुजा। अब अगर हम इस त्रिभुज के इस कोण को देखें तो ये 90 डिग्री का कोण है, अभी हाल हमने बात की थी। और इस त्रिभुज के इस कोण को अगर देखें तो ये भी 90 का कोण है। क्यों है? क्योंकि हमने ये लंब डाला था, तो लंब मतलब 90 डिग्री का कोण बना होगा यहाँ। तो ये अगर दोनों 90 के हैं मतलब दोनों बराबर हुए, तो हम लिख सकते हैं कि कोण, इस कोण का नाम क्या है इधर वाले का, ए डी बी। तो ए डी बी बराबर है किसके, इस त्रिभुज में इस कोण का नाम क्या है, ए डी सी, कोण ए डी सी। तो ये दोनों बराबर क्यों है? क्योंकि दोनों कितने कितने डिग्री के हैं, ये 90 डिग्री के। तो हम यहाँ लिख देंगे पीछे प्रत्येक 90 डिग्री। अब जब भी किन्हीं दो त्रिभुजों की अगर तीन बातें हम बराबर बताते हैं तो वो दोनों त्रिभुज कैसे हो जाते हैं, सर्वांगसम। मतलब हम यहाँ लिख देंगे त्रिभुज ए बी डी सर्वांगसम है त्रिभुज ए सी डी के, मतलब ये दोनों त्रिभुज कैसे हो गए, सर्वांगसम। तो ये बीच में जो चिन्ह लगाया ये काय का है, सर्वांगसमता का। कैसा चिन्ह है ये, बराबर के ऊपर इस तरह का उल्टा एस बना हुआ है आड़ा करके।
तो ये दोनों त्रिभुज कैसे हो गए? सर्वांगसम हो गए। अब ये किस नियम से सर्वांगसम हुए? तो यहाँ अगर हम देखें तो इसमें हमने कौन कौन सी भुजाएं ली थी? एक तो 90 डिग्री का कोण लिया था, तो 90 डिग्री के कोण को समकोण बोलते हैं। एक ये वाली भुजा ली थी, तो इस भुजा को हम क्या बोलते हैं? कर्ण बोलते हैं। समकोण त्रिभुज में इस भुजा को क्या बोला जाता है? कर्ण। तो समकोण कर्ण, और एक हमने ये भुजा ली थी तो इसको सिर्फ भुजा ही बोलते हैं। तो समकोण कर्ण भुजा सर्वांग समता नियम से ये सर्वांग सम है। पर इसका एक और शॉर्ट नाम होता है इंग्लिश में, इसको बोला जाता है आर एच एस सर्वांग समता नियम। तो हम यहाँ पे ऐसा लिख देंगे आर एच एस सर्वांग समता नियम से। तो ये दोनों त्रिभुज सर्वांग सम हो गए। अब अगर त्रिभुज सर्वांग सम है तो इनके संगत भाग कैसे होंगे? बराबर होंगे। संगत भाग मतलब इस त्रिभुज की जिस जगह वाली भुजा लेंगे तो दूसरे त्रिभुज की भी उसी जगह वाली भुजा आपस में क्या रहेगी? बराबर रहेगी। मतलब अगर हमने इन दोनों त्रिभुज को यदि सर्वांगसम बता दिया है तो अब हम इस त्रिभुज की मान लो ये बीडी वाली भुजा लें, तो ये बीडी वाली भुजा इस त्रिभुज की कौन सी भुजा के बराबर हो सकती है? डीसी वाली भुजा के, क्योंकि बीडी वाली जगह पे इस त्रिभुज में कौन सी भुजा है? डीसी है, तो हम लिख सकते हैं डीसी के। तो ये दोनों बराबर क्यों है? क्योंकि सर्वांग सम बता चुके हम त्रिभुज को, और सर्वांग सम त्रिभुजों के संगत भाग कैसे होते हैं? बराबर होते हैं। तो हम यहाँ पीछे लिख देंगे सर्वांग सम त्रिभुजों के संगत भाग बराबर होते हैं। तो बीडी और डीसी बराबर है। अब ये दोनों यदि बराबर है तो बराबर है मतलब आधा हिस्सा ये हुआ और आधा हिस्सा ये हुआ, तो ये दोनों आधे आधे हिस्से हुए। अब ये आधे आधे हिस्से है किस भुजा के? तो देखा जाए तो ये है बीसी भुजा के ही आधे आधे हिस्से हैं दोनों। बीडी भी किस भुजा का आधा हिस्सा है? बीसी का आधा है। और डीसी को भी यदि हम देखें तो ये किस भुजा का आधा है? बीसी का ही आधा है। तो ये दोनों जो छोटे छोटे हिस्से हैं बीडी और डीसी, ये किन भुजाओं के आधे हिस्से हैं? इस बड़ी भुजा के बीसी के। तो हम यहाँ पे लिखेंगे बी डी बराबर है डी सी के। ये स्टेप तो हमने ऐसे ही लिखी है। और ये दोनों है किसके आधे? ये है बी सी के आधे। तो हम यहाँ लिख देंगे बी सी बटे दो, क्योंकि बी सी का बटे दो करना मतलब बी सी को हमने क्या करा, आधा करा, क्योंकि दो का भाग लगाया हमने, तो दो का भाग लगाने का मतलब आधा कर दिया इसको। तो बी डी और डी सी दोनों बराबर है और वो है किसके बराबर, बी सी के आधे भाग के बराबर है। तो अब हम क्या करेंगे, इस बी सी की जगह तो बी सी का मान रख देंगे। तो सबसे पहले हम ये सोचें कि बी सी का मान है क्या। देखो हमने देखा था शुरुआत में कि ये ए बी, बी सी और ये ए सी तीनों भुजाएं बराबर है। क्यों है बराबर? क्योंकि त्रिभुज समबाहु है, और समबाहु है तो ये अगर तीनों बराबर हुए तो एक भुजा की लंबाई तो हमें दे भी रखी थी, कितनी है, टू ए। तो अगर एक टू ए है तो दूसरी भी टू ए हुई, तीसरी भी टू ए हुई, मतलब ये बी सी वाली भुजा की लंबाई है कितनी, टू ए हुई। तो हम बी सी की जगह क्या रख सकते हैं, टू ए, और बटे का ये दो ऐसा कैसा लिख देंगे। अब यहाँ हम दो से दो को तो काट देंगे तो बचेगा कितना, ए। अब हम ए डी, ये जो शीर्ष लंब ए डी है इसकी लंबाई यदि निकालनी है तो हम क्या करें, ये दोनों में से कोई भी एक समकोण त्रिभुज ले लेते हैं। तो या तो इधर वाला ले लो या इधर वाला ले लो। हम इधर वाला ले लेते हैं, कौन सा त्रिभुज, ए डी बी वाला ये समकोण त्रिभुज ले लेते हैं। तो हम यहाँ लिखेंगे समकोण त्रिभुज ए डी बी में। अब समकोण त्रिभुज में कौन सी प्रमेय लगती है, पाइथागोरस प्रमेय। तो हम लिखेंगे समकोण त्रिभुज ए डी बी पाइथागोरस प्रमेय से। अब पाइथागोरस प्रमेय होती है कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग। अब कर्ण, कर्ण किस भुजा को बोला जाता है, इस भुजा को कर्ण बोलते हैं हम समकोण त्रिभुज में। ये खड़ी वाली भुजा को बोला जाता है लंब और ये नीचे वाली भुजा को बोला जाता है आधार। तो कर्ण का वर्ग, कर्ण का वर्ग मतलब ए बी का वर्ग, तो हम यहाँ लिखेंगे ए बी का वर्ग बराबर लंब। तो अब अगर लंब देखें तो लंब क्या है, ए डी, तो हम लिखेंगे ए डी का वर्ग प्लस आधार, तो आधार क्या है, बी डी, तो हम यहाँ लिखेंगे बी डी का वर्ग। अब अब अगर हम इनके मान रखें तो ए बी का मान कितना होगा? तो ए बी का मान तो वही टू ए रहना है, क्योंकि ये तो समबाहु त्रिभुज की भुजा है तो समबाहु त्रिभुज का, की भुजा का मान दिया था हमें टू ए तो ये ए बी का मान तो कितना हुआ? टू ए हुआ। तो हम इस ए बी की जगह रखेंगे टू ए और ये स्क्वायर हम ऐसा ही लगा देंगे। फिर बराबर में है ए डी तो ए डी अगर देखें तो ये ए डी का तो मान हमें ज्ञात ही करना है तो इसकी जगह भी हम कुछ नहीं लिख सकते हैं। तो हम ए डी की जगह क्या लिख देंगे? ए डी को ही लिख देंगे अभी ए डी का स्क्वायर प्लस अब अगर हम देखें इसको बी डी को तो बी डी का मान अभी हाल हमने निकाला था। बी डी का मान कितना आया था? ए आया था, क्योंकि बी डी और डी सी दोनों बराबर है और दोनों के मान आए कितने थे? ए आया था। तो बी डी का मान है हमारे पास ए, इसलिए हम यहाँ इस बी डी की जगह रख देंगे ए और ये स्क्वायर ऐसा ही लगा देंगे। अब अगर हम इसके स्क्वायर खोलें तो दो का स्क्वायर हो जाएगा चार और ए पे स्क्वायर ऐसे ही लगा देंगे। बराबर में ए डी का स्क्वायर ऐसे ही लिख दिया, प्लस ये ए स्क्वायर भी ऐसा ही लिख दिया। अब हम इस ए स्क्वायर वाली संख्याओं को एक तरफ कर लेते हैं, तो ये चार ए स्क्वायर जिधर है उसी तरफ इस ए स्क्वायर को भी अगर लिया है तो ये अभी प्लस का है, इधर लाने पे ये माइनस का ए स्क्वायर हो जाएगा और बराबर के इधर बचेगा ए डी का स्क्वायर। अब चार ए स्क्वायर में से एक ए स्क्वायर घटाया तो कितना बचेगा? तीन ए स्क्वायर और बराबर में ए डी का स्क्वायर ये ऐसा ही लिखा। अब यदि हम इस ए डी के ऊपर से स्क्वायर हटाएं तो दूसरी तरफ क्या लग जाएगा? अंडर रूट लग जाएगा। तो तीन ए स्क्वायर के ऊपर क्या लगा दिया हमने? ये अंडर रूट लगा दिया। तो ए डी पे से स्क्वायर हटा दिया है और तीन ए स्क्वायर के ऊपर क्या लगा दिया है? अंडर रूट लगा दिया है। अब ए डी को तो हम ऐसे ही लिख देंगे और इसमें से ए स्क्वायर को यदि अंडर रूट से बाहर निकालेंगे तो जब भी स्क्वायर वाली संख्या को अंडर रूट से बाहर निकालते हैं तो उसका स्क्वायर हट जाता है, मतलब ये सिर्फ क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। और ये तीन अंडर रूट से बाहर नहीं निकल सकता है, इसलिए हम इसको तीन को अंडर रूट के अंदर ही लिखेंगे। मतलब ए डी बराबर कितना आया? ए अंडर रूट तीन। और यही हमें ज्ञात करना था। हमें क्या ज्ञात करना था? शीर्ष लंब की लंबाई ज्ञात कीजिए। तो शीर्ष लंब कौन था? ए डी था। तो ए डी की लंबाई ज्ञात करनी थी मतलब, तो ये ए डी की लंबाई ज्ञात हो गई। मतलब हम यहाँ लिख सकते हैं अतः प्रत्येक शीर्ष लंब की लंबाई, अतः प्रत्येक शीर्ष लंब की लंबाई ए अंडर रूट तीन है। ये हमारा आंसर है। तो इसको एक बार चाहे तो आप पूरा यहाँ से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, यहाँ तक का ले लीजिए पहले स्क्रीनशॉट। उसके बाद अब ये बचे हुए हिस्से का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, पहले इतना ले लीजिए या तो, और अब इसके बाद ये लास्ट लास्ट का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो ये हो गया हमारा सवाल कंप्लीट।